हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों, सभी परीक्षाओं को लेकर के यहाँ पे बहुत बड़ा अपडेट आया है कि परीक्षाओं का जो शेड्यूल है वो बिगड़ चुका है। अब विद्यार्थियों के लिए काफ़ी चौंकाने वाली खबर है, क्योंकि दोस्तों विद्यार्थी जिस पैटर्न में तैयारी कर रहे थे उनका पैटर्न थोड़ा सा भंग हो रहा है, उनका जो शेड्यूल है वो बिगड़ चुका है और जो बोर्ड है उसका भी परीक्षा कराने का शेड्यूल बिगड़ चुका है। तो ऐसा क्यों हुआ है, उसके पीछे जो मेन रीज़न है वो क्या है, क्या कारण रहे हैं ऐसे, ठीक है, कि ऐसे हालात बन चुके हैं, तो वो हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत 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 ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो को दोस्तों बिल्कुल लास्ट तक जरूर देखना और उसके बाद कोई भी आपका डाउट या क्वेरी रहता हो तो आप लोग वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके अंदर आपको सारी जानकारी ए टू जेड मिल जाएगी। यहाँ आप देख सकते हो भर्तियों में देरी, शिक्षक भर्ती के साथ ही सीईटी, सीनियर सेकेंडरी व सीएचओ की भर्ती परीक्षा भी प्रस्तावित। इसके साथ साथ अन्य कई भर्ती परीक्षाएं भी है दोस्तों जो कि अभी देरी में आने वाली है, ठीक है। तो सारा का सारा अपने इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को दोस्तों बिल्कुल लास्ट तक जरूर देखना। यहाँ पे आप देख लीजिए हेडिंग में बताया गया है कि शिक्षा विभाग की देरी से बदल सकता है फरवरी में आयोज-, आयोजित होने वाली परीक्षाओं का शेड्यूल। किसकी देरी से? शिक्षा विभाग की देरी से। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि दोस्तों देखो अभ्यर्थनाएं लेट भेजी गई, जिसकी वजह से शेड्यूल जो है वो लेट बना। अब देखिए यहाँ पे शिक्षा विभाग की ओर से तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती की अभ्यर्थना में हो रही देरी से राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के सामने संकट खड़ा हो गया है। इस देरी के चलते फरवरी में पहले से तय कई भर्तियां प्रस्तावित प्रभावित होने की स्थिति पैदा हो गई है। चयन बोर्ड को इस महीने होने वाली परीक्षाओं की तिथियों को रीशेड्यूल करना पड़ सकता है। बोर्ड को अभी तक शिक्षा विभाग ने छियालीस हज़ार पाँच सौ पदों की शिक्षक भर्ती की अभ्यर्थना नहीं भेजी है। आठ लाख से अधिक अभ्यर्थी इस भर्ती की प्रक्रिया प्रारंभ होने का इंतजार कर रहे हैं, ठीक है। यानी कि आठ लाख अभ्यर्थियों के सपनों पे पानी है दोस्तों ये। उसके बाद की हम बात करते हैं, वर्तमान में ऐसा है तीन परीक्षाओं का शेड्यूल। तीन परीक्षाओं का शेड्यूल क्या है? चयन बोर्ड ने चार पाँच फरवरी को तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती परीक्षा और अठारह उन्नीस पच्चीस छब्बीस फरवरी को समान पात्रता परीक्षा यानी कि सीईटी तय कर रखी है। सीएचओ भर्ती परीक्षा भी फरवरी में प्रस्तावित है। तो ये तीन परीक्षाएं आगे पीछे होने का यहाँ पे, अ, जो माहौल है वो बन रहा है। फरवरी में मात्र छः दिनों का ही रखा गया है रिजर्व। फरवरी में भर्ती परीक्षाओं के लिए बोर्ड ने केवल छः दिन चार पाँच अठारह उन्नीस पच्चीस छब्बीस फरवरी को ही रिजर्व कर रखा है। इन छः दिनों में बोर्ड को शिक्षक भर्ती, सीईटी और सीएचओ भर्ती परीक्षाएं आयोजित करानी है। बोर्ड इस पर विचार कर रहा है कि इन छः दिनों में तीन दिन सीईटी, दो दिन शिक्षक और एक दिन सीएचओ भर्ती का आयोजन करवा लिया जाए, यानी कि तीन प्लस दो प्लस एक, यानी टोटल छः दिन यहाँ पे रिजर्व रहेंगे उसके फरवरी के। क्लियर है दोस्तों?
अब देखिए सीईटी सीनियर सेकेंडरी जो ट्वेल्थ लेवल का जो कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट है वो उसमें यह है कि सीईटी सीनियर सेकेंडरी के लिए बोर्ड को पंद्रह सोलह पॉइंट तैंतीस लाख आवेदन मिले हैं। परीक्षा छः पारियों में कराने के लिए तीन दिन चाहिए। शिक्षक भर्ती के लिए आठ लाख आवेदन मिल सकते हैं। परीक्षा रीट की तर्ज पर एक पारी में लेवल वन और तीन पारियों में लेवल टू हो सकती है। इसके लिए बोर्ड को दो दिन चाहिए। बचे हुए एक दिन में सीएचओ भर्ती की परीक्षाएं कराई जा सकती हैं। क्लियर है दोस्तों? तो यहाँ पे ये शेड्यूल बोर्ड ने बनाया था, बट इस शेड्यूल के अंदर भी थोड़ा सा चेंज करना पड़ सकता है क्योंकि अभी तक बोर्ड क्लियर नहीं है। वहीं उपेन्द्र यादव जी जो है राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ के अध्यक्ष, उनका कहना है कि शिक्षक भर्ती को लेकर अभ्यर्थियों को अभ्यर्थियों में असमंजस बना हुआ है। लेवल टू के पद बढ़ाकर भर्ती जल्दी शुरू की जाए, परीक्षा तिथि को लेकर स्थिति स्पष्ट होनी चाहिए। और उसके बाद रिवल्ट आया है हरिप्रसाद जी शर्मा का कि शिक्षा शिक्षक भर्ती की अभ्यर्थना नहीं मिली है। अभ्यर्थना मिलने के बाद इसकी समीक्षा होगी, इसमें चार पाँच दिन का समय लग सकता है। ऐसे में फरवरी में होने वाली भर्तियों के कार्यक्रम को रीशेड्यूल करना पड़ सकता है। ठीक है, तो यानी कि जो भर्तियां हैं उसको रीशेड्यूल करना पड़ सकता है, ऐसी खबर अब तक आई है। कब की दोस्तों? फरवरी के अंदर, जो फरवरी में परीक्षा होने वाली है उनके लेकर के। अब आप बोलो सर हमारी तो आ, कोई थी नहीं इसमें परीक्षा, बिल्कुल थी दोस्तों, सीईटी थी आपकी। अगर आपने टीचर का एग्जाम नहीं भराया तो सीईटी तो आप दोगे ना, सीईटी के बिना तो आप आगे नौकरियां नहीं पा सकते, तो सीईटी का भी तो रीशेड्यूल बन रहा है। ठीक है, तो उस हिसाब से दोस्तों अपने अपडेट पे अलर्ट रहना, जो भी अपडेट आए उसको पढ़ना। मैं तो आपको शेयर करूंगा ही करूंगा, लेकिन आप लोग भी अलर्ट रहना। ठीक है दोस्तों, तो ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक कर दो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दो, ताकि ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों तक पहुँच जाए। इसके अलावा जो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लो, ताकि हमारे आने वाली सभी ऑफिशियल अपडेट और नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाए। और दोस्तों आपका कोई भी डाउट या क्वेरी है या आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। और गवर्नमेंट exams की तैयारी करना चाहते हो तो हमारे चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट आप लोग वहां से वीडियोस को देख सकते हो। और हमारे साथ जुड़ने के लिए हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से हमारे साथ जुड़ सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, लव you all.